अगला प्रश्न है वो पानी की जांच को लेकर है। आप किसान भाइयों को ये भी बताइए कि पानी की जांच का क्या महत्व है और ये भी क्यों जरूरी है?
किसान भाइयों, पौधा अपना जो भोजन है वो पानी, हवा और प्रकाश, इन तीनों चीज़ों की उपस्थिति में ही बना पाता है। इसलिए पौधों को अच्छी बढ़वार के लिए अच्छे पानी की भी आवश्यकता होती है। सामान्यतः हमारे प्रदेश में जो पानी की गुणवत्ता है वो दिनों दिन कम होती जा रही है। पानी की गुणवत्ता खराब हो रही है, पानी की मात्रा भी उपलब्धता भी कम हो रही है और उसकी गुणवत्ता भी कम होती जा रही है। इसलिए हम जब फसल ले रहे हैं, खेती कर रहे हैं, तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम जिस पानी का उपयोग करने जा रहे हैं उसकी गुणवत्ता किस प्रकार की है। किसान भाइयों, अगर आपका पानी उपयुक्त है, उसकी गुणवत्ता अच्छी है, तो हमें भरपूर फसल होगी। लेकिन यदि हमारे पानी की गुणवत्ता अच्छी नहीं है, उसमें लवणों की मात्रा ज़्यादा है, उसमें क्षारीयता की मात्रा ज़्यादा है, ऐसी स्थिति में हमारा जो पौधा है वो अपने भोजन को, यानी कि जो पोषक तत्व हैं उनको सही मात्रा में अपटेक नहीं कर पाता, यानी कि ज़मीन से उनको ग्रहण नहीं कर पाता। तो हम जब पानी की जांच करवाएंगे तो हमें ये पता लग जाएगा कि हमारे पानी में की लवण लवणों की मात्रा पानी में कितनी है, उसकी लवणीयता का स्तर क्या है, उसकी क्षारीयता का स्तर क्या है। लवणीयता जब पानी में अधिक होती है तो हम उसी के अनुसार प्रयोगशाला में जो भी अधिकारी है उसके द्वारा उसी अनुसार फसलों की किस्मों की सिफारिश दी जाती है। और इसके अलावा कुछ ऐसे तरीके भी बताए जाते हैं कि आप इस तरह से सिंचाई करेंगे तो आपको पैदावार अधिक प्राप्त होगी।
अधिक होगी।
इसके अलावा यदि पानी की क्षारीयता अधिक है, क्षारीय पानी क्या करता है, जब हम उसको खेत में प्रयोग में लेते हैं तो क्षारीयता की अधिकता के कारण पौधा अपने भोजन नहीं ले पाता और जो मिट्टी है वो सख्त हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में अब हमारा जो उत्पादन है उस पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो इसलिए हमें आवश्यक है पानी और मिट्टी की पानी की जांच करवाना।
जी।